नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल UNIQUE STAR में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अ, बोर्ड के एग्ज़ाम होने वाले हैं और अ, बच्चे अपनी तैयारी में पूरी लगे हुए हैं। अ, जिनको रिवीजन करना है उनके लिए भी जो है UNIQUE STAR अपने सोशल मीडिया के ज़रिए जो घर पे बच्चे बैठे हैं उनके लिए, या फिर जो अ, अपने इंस्टीट्यूट में आ रहे हैं UNIQUE STAR में, अ, उनको भी जो है रिवीजन कराया जा रहा है। और दोस्तों, अगर आप घर पे बैठे हैं तो अगर नहीं आ सकते हैं या नहीं आना चाहते हैं तो भी अपने घर से आप अपने क्वेश्चन को पोस्ट कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो, UNIQUE STAR की पूरी टीम आपकी हेल्प करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो इसी कड़ी में दोस्तों, एक बच्चे ने एक क्वेश्चन पोस्ट किया है कि if thirteen eleven nine are A P series तो which term will be the first negative term. दोस्तों, अगर हम यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए बात करें तो यदि तेरह ग्यारह और नौ समांतर श्रेणी हो तो कौन सा पद पहला ऋणात्मक पद होगा। दोस्तों, मान लेते हैं let Nth term will be the first negative term. मान लेते हैं कि Nth term या जो एनवा पद है वो क्या है, ऋणात्मक पद है और जो फर्स्ट ऋणात्मक पद है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें एक फार्मूले की जरूरत पड़ेगी। जैसा कि हम लोग फार्मूला जानते हैं, as we know the formula for the nth term is T N equal to A plus N minus one into D, where a equal to first term, n equal to number of term and d equal to common difference. तो दोस्तों, इस फार्मूले को हम लोग भली भांति जानते हैं कि ये फार्मूला क्या है, Nth term निकालने का ये फार्मूला है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको सीरीज दी गई है उसके हिसाब से a equal to thirteen है, d equal to minus two है, और इन दोनों वैल्यू को अगर हम, आ, अपने फार्मूले में रखें और क्वेश्चन के कंडीशन को अप्लाई करें तो क्वेश्चन क्या कहता है कि Negative टर्म चाहिए, तो टी एन यानी जो टी एन टर्म होगा जिसको हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं वह ऋणात्मक होगा, मतलब कि वह जीरो से कम होगा। अब इसको अगर हम टी एन की वैल्यू रखें A plus N minus one into D, जहाँ पे बच्चों क्वेश्चन में आपको दिया है ए इक्वल टू थर्टीन और D equal to minus two, तो आप देख सकते हैं thirteen plus N minus one and multiplied by minus two, ये पूरी वैल्यू लेस देन जीरो होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब इसको अगर आगे सॉल्व करेंगे तो N minus one greater than thirteen by two, then थोड़ा सा और आगे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो N equal to thirteen by two plus one, आप एन माइनस वन में से वन को आप क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे राइट हैंड साइड में, तो ये बनेगा thirteen by two plus one. इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो आएगा फिफ्टीन बाई टू और N equal to eighth term, मतलब बच्चों अगर आप N greater than fifteen by two means seven point five आएगा और सेवन पॉइंट फाइव से एन बड़ा होना चाहिए। अगर एन 7.5 से बड़ा होना चाहिए, मतलब कि अगला टर्म जो होगा वो आठवां टर्म होगा, यानी एटस्ट टर्म होगा, क्योंकि एन ग्रेटर देन 7.5 होना चाहिए। इस तरह से बच्चों पहला जो टर्म Negative मिलेगा वो आठवां पद होगा इस सीरीज का। तो दोस्तों ये क्वेश्चन था। अगर ये क्वेश्चन अभी भी समझ ना आया हो तो दोस्तों प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपको कोशिश करेंगे समझाने की। और इस तरह से कोई भी क्वेश्चन हो आप, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपका जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों हैप्पी रहिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। आज के लिए दोस्तों यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। हाँ दोस्तों कमेंट ज़रूर डालें, अच्छा बुरा जो भी लगता हो कमेंट ज़रूर डालें, जिससे वीडियो को सुधार करने में मदद मिले। और बेल आइकन दोस्तों आपके लिए, क्योंकि अगर बेल आइकन आप प्रेस कर लेते हैं तो जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे तुरंत आप तक पहुंचेगी और सबसे पहले आप देख पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you for watching this video.